हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel crazy MG tricks में। आज 22 नवंबर 2020 को RO/ARO का पेपर था उत्तर प्रदेश विधान सचिवालय का। तो इसमें जो पेपर का लेवल था वो बहुत ही लो था, जिसमें कि 50 प्रश्न आपके हिंदी में, 50 प्रश्न हिंदी में और 50 प्रश्न जीएस के पूछे गए थे। तो इसकी expected cutoff क्या रहेगी इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो देखिए, अगर आप जीएस के पेपर को देखते हैं तो इसमें बिल्कुल फैक्चुअल डेटा हमसे पूछा गया था, बिल्कुल फैक्ट हमसे पूछे गए थे। जो विद्यार्थी एक दो साल से तैयारी कर रहे हैं या तीन साल से, उनको एकदम ये फैक्ट सारे रटे हुए होंगे। तो उनके लिए जीएस के 50 प्रश्नों में से 44 से लेकर के 45 या 46 तक करने में कोई उनको प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। फिर भी अगर हम देख लें, लगभग 42 से 43 तो लगभग सभी लोग किए ही हैं सही सही। तो इसमें जो 44 से 46 के आसपास लगभग, क्योंकि वैकेंसी यहाँ पर बहुत कम है, 19 वैकेंसी है RO की, तो इसलिए यहाँ पर 45-46 नंबर लोगों ने आसानी से प्राप्त किए होंगे। अब देख लेते हैं हिंदी की बात कर लेते हैं। तो हिंदी में अगर हम देखें तो हिंदी पर यहाँ पर जो हमसे वाक्य शुद्धि पूछी गई थी, क्या पूछी गई थी? वाक्य शुद्धि। इसमें काफ़ी कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है। अगर आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया होगा तो आपने भी ये एनालिसिस किया होगा कि वाक्य शुद्धि से लगभग जो 10 प्रश्न पूछे गए थे वो बहुत ही क्लोज दिए हुए थे और बहुत ही अच्छे लेवल के थे। और इसके अलावा जो बहुत ज़्यादा कठिन नहीं कह सकते हैं कि विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द बहुत ज़्यादा कठिन नहीं पूछे गए थे। तो ऑन एंड एवरेज अगर हम हिंदी की बात करें तो 50 में से जिन विद्यार्थियों के 40 से 42 अगर सही हो रहे होंगे वो भी इस रेस में बने रहेंगे। तो ये ये रहा हमारा जीएस का और हिंदी का मिला के। तो अगर हम फिर से इसको एनालिसिस कर लेते हैं तो जीएस में जिसके, इसको दो पार्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं, जीएस और हिंदी। तो जीएस में जिसके 43 सही हो रहे हैं और हिंदी में जिसके लगभग लगभग 42 के आसपास सही हो रहे हैं वो इस रेस में रहेगा। तो ये लगभग जनरल की हमारी जो कट ऑफ इनको ऐड करने पर 86 के आसपास या 85 के आसपास बनेगी। तो 85 जनरल की कट ऑफ रहेगी प्लस माइनस टू। 85 से कम तो रहने का कोई चांस ही नहीं है, 85 से ऊपर ही जाएगी जनरल की cut off, 85 plus minus two. OBC की अगर हम बात कर लें तो लगभग चौरासी, चौरासी प्लस माइनस टू, इससे ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा। और एससी में 82 प्लस माइनस टू, ये आपकी कट ऑफ रहेगी।
जनरल में पचासी से छियासी सतासी तक जा सकती है, या दो नंबर एक नंबर कम हो सकती है, चौरासी भी हो सकती है। अभी हम लोगों की आंसर की नहीं आई है, जब आयोग ऑफिशियल आंसर की जारी करेगा उसके बाद आप अपने अपने मार्क्स शेयर करेंगे और उस हिसाब से कट ऑफ का एनालिसिस सही प्रकार से हो पाएगा। तो यहाँ पर पचासी प्लस जनरल की, ओबीसी की 84 प्लस और एससी की 82 प्लस रहेगी। केवल 19 पोस्ट हैं हमारी RO की। और आपने अभी इससे पहले जो ro/ARO 2016 वाला जो था, पेपर था जो कैंसिल हो गया था, उसका एग्ज़ाम दिया होगा, उसमें आपकी 200 में से 130 प्लस जनरल की कट ऑफ गई है। कब? जब उसमें निगेटिव मार्किंग थी। तो ये देख रहे हैं आप कि, कि कितना ज़्यादा कंपटीशन है। 130 निगेटिव मार्किंग, 130 मार्क्स चला गया था, जबकि उसमें वन थर्ड निगेटिव मार्किंग थी। और ये जो पेपर uttar pradesh vidhan parishad sachivalay का हुआ था, इस पेपर में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं थी। तो सभी विद्यार्थियों ने पूरे पूरे मार्क्स, पूरा पूरा पेपर अटेम्प्ट किया है। तो यहाँ पर जनरल की जो कट ऑफ मैंने अभी बताई थी आपको वही रहेगी, पचासी प्लस, पचासी प्लस जिसके मार्क्स आ रहे हैं वो अपने आप को सेफ जोन में रख सकते हैं। ओबीसी में 84 प्लस जिसके हैं वो अपने आप को सेफ रख, सेफ मान सकते हैं। और एससी में लगभग 82 के प्लस जिनके हैं वो अपने आप को सेफ मान सकते हैं। ARO की कट ऑफ की अगर हम बात कर लेते हैं, ये तो मैंने RO की कट ऑफ बता दी। अगर हम ARO की कट ऑफ की बात कर लेते हैं तो ARO की कट ऑफ में लगभग लगभग 80 प्लस जनरल की रहेगी, ये ARO में 80 प्लस जनरल की रहेगी। ओबीसी में लगभग 78 प्लस रहेगी ARO की अगर मैं बात करूं, और एससी की लगभग छिहत्तर से लेकर के 77 तक ये आपकी एससी की कट ऑफ रहेगी। तो अगर आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं, अभी आंसर की ऑफिशियल आयोग द्वारा जारी नहीं की गई है। आयोग द्वारा ऑफिशियल आंसर की जारी करने के बाद हम सही से फिर से दोबारा एनालिसिस कर पाएंगे। तो इसमें आपके कितने कितने मार्क्स आ रहे हैं आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और सही आंसर की के लिए मैंने एक वीडियो ज़रूर डाल दिया है। हालांकि इसमें आयोग की आंसर की से तीन से चार प्रश्न मिसमैच हो सकते हैं, जो मैंने अभी वीडियो डाला है, आपको मैं उसको चैनल में डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा उसका, तो आप वहां से देख सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो तीन से चार प्रश्नों का मिसमैच होगा ज़्यादा से ज़्यादा आयोग की आंसर की से, लेकिन मोटा-मोटा आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। तो वीडियो आप वो, वो ज़रूर वीडियो देख लीजिएगा, उसमें मैंने सारे जीएस प्लस हिंदी सभी प्रश्नों को कवर करके बता दिया है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप अपने मार्क्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।